फ्रीडम, पाशन और करेज ये तीन ऐसे मूल मंत्र हैं जो किसी भी बिजनस को शुरू करने से पहले बेहब जरूरी हैं। आप अगर कोई कारोबार शुरू करना चाहते हैं, बड़े entrepreneur बनना चाहते हैं, तो ये तीन शब्द आप गांठ बांद लीजिए। करना चाहते हैं तो ऐसे में अपना business हर लिहास में अच्छा होता है। अगर आप नई कमपनी खूलना चाहते हैं या फिर नया काम शुरू करना चाहते हैं तो कई सारी ऐसी फॉर्मेलिटीज हैं, कई ऐसी आपचारिकता हैं जिन से आपको गुजरना पड़ सकता है और इन ही चीज़ों के बारे में आज हम आपको बताएंगे, इसके लावा हम ये भी बताएंगे कि किस तरह से आप अपनी कमपनी को रिजिस्टर करा सकते हैं और किस तरह से ये पूरा प्रॉसेस होता है तो दोस्तो बिजनस शिरू करने से पहले सबसे पहले जो आपको बात ध्यान में रखनी है वो ये कि आपको कौन सा बिजनस सूट करता है यानि कई लोग होते हैं, कई बार मैंने सुना है लोगों के मुझ से कि भई मैं ऐसा काम करना चाहता हूँ जो आज तक मार्केट में किसी ने न किया हो मैं ऐसी एक चीज लाना चाहता हूँ मार्केट में जो आज तक किसी ने न कही हो, ना देखी हो, ना सुनी हो ऐसा सोचना गलत नहीं है लेकिन याद रखिए इसमें रिस्क भी उतना है हमारा तो मारना यह है कि आप वो काम शुरू करें जो आपको सूट करें यानि कि जो आपने देखा हो भापा हो समझा हो और आपको उसकी चीजें पता हो उसके profits क्या है उसके loss क्या है वो सब आपको जानकारी हो तांकि loss का जो scope है वो minimum हो जाए ऐसे में आपको जो भी business शुरू करना है उसकी market value पता होनी चाहिए क्या requirement है उसकी वो पता होनी चाहिए और इन सब से उपर आपको अपने budget का भी खयाल रखना है कि आपका budget कितना है और आपकी requirement क्या है और आप क्या करना चाहते हैं वैसे आजकल तमाम ऐसी policies हैं आजकल तमाम ऐसे schemes हैं जो सरकार की तरफ से चलाई जा रही है नए entrepreneurs के लिए ताकि वो loan आसानी से ले सके इसके बाद सवाल उड़ता है कि आखिरकार business को register कैसे करवाया जाए अब business register कराने के भी अलग-लग तरीके हैं दोस्तों यह तो business start करने के कई सारे तरीके हैं यह एक ऐसा तरीका है जिसमें business के owner आप खुद ही है बिजनेस का profit और loss होगा वो आपका खुद का होगा बहुत सारी small business owner इसको use करते हैं जैसे कि किराना स्टोर वाले अगर आप भी अपनी छोटी मोटी दुकान खोलना चाहते हैं तो आप अपने business को as a proper ridership register करवाएंगे बस एक बात का ध्यान रखना है कि business में चार से जादा लोग काम ना करते हों इस proper ridership के कई सारे फाइदे हैं और सबसे बड़ा फाइदा यह है कि इसमें सरकारी registrations बहुत कम है यानि कि आपकी माथा पच्ची बहुत कम है अपने business को as a proper ridership register करवाने के लिए आपको local authority के पास जाना पड़ेगा अगर आप शहर में रहते हैं तो आपको municipality के पास जाना पड़ेगा लेकिन अगर आप गाओं में रहते हैं तो ग्राम पंचायत के पास जाना पड़ेगा आपको बता दें कि इसका registration करवाने के लिए एक हजार उपए लगते हैं और साथ ही एक से दो दिन का समय लगता है और दोस्तों अगर आप खुद को company के profit और loss से अलग रखना चाहते हैं तो इसके भी कई तरीके हैं इसका एक तरीका है OPC यानि One Person Company ये एक तरीका है business register करने का जिसमें आप खुद जिम्मेदार नहीं है अगर आपकी company में कोई नुकसान होता है तब माल लीजिए किसी ने loan लिया है और उसकी company ढूब गई है तो ऐसे में bank आपके घर की निलामी नहीं कर सकती महत्तपूर्ण बात ये है कि One Person Company में आपको अपनी company का director भी बनना पड़ेगा और shareholder भी उसका registration cost अप्रॉक्स 6,000 रुपे है और इसका registration complete होने में 5-10 दिन का समय लगता है दूसरा तरीका है private limited के नाम से register कराने का यानि की इसमें आपको दो director चाहिए और दो shareholder चाहिए private limited company का सबसे बड़ा फायदा यही है कि आपको bank से loan आसानी से मिल जाता है company को as a private limited register करवाना काफी सही होता है company के नाम के आगे private लग जाने से company पर आपके customers, bank और investors सभी आसानी से भरोसा कर लेते हैं ऐसे में आपको fund के लिए investor मिलना थोड़ा आसान हो जाता है अब क्योंकि private limited company सबसे भरोसे मंद और सबसे authentic माना जाता है उसका registration तो ऐसे में government की तरफ से जो registration की regulations है वो बढ़ जाती है तो चलिए आज को आपको वीडियो कैसा लगा आप जरूर comment box में लिखेगा कोई भी सवाल हो कोई भी doubt हो आप हमारे को comment box में लिखे हम उसका उत्तर जरूर देंगे इसके लावा आप subscribe करना ना भूले हमारे चानल को और bell icon button बिना दबाए मत जाईएगा क्योंकि इसके द्वारा आप तक हमारा पहला वीडियो जल्द से जल्द पहुँचेगा तो like कीजिए, share कीजिए, subscribe कीजिए, नमस्कार